Friends, welcome to monikaallclasses। दोस्तों, आज हम पठ धातु रूप करेंगे, जिसका अर्थ होता है पढ़ना। तो आइए शुरू करते हैं लट लकार से, जिसका अर्थ होता है वर्तमान काल, यानी प्रेजेंट टाइम। प्रथम पुरुष में देखते हैं, एक वचन होता है पठती, द्विवचन पठता, बहुवचन पठंती। यानी कि पठती मतलब कि वह पढ़ता है, पठता वे दोनों पढ़ते हैं, पठंती वह सब पढ़ते हैं। मध्यम पुरुष में देखते हैं पठसी, पठता, पठत, यानी कि तुम पढ़ते हो, तुम दोनों पढ़ते हो, तुम सब पढ़ते हो। उत्तम पुरुष में देखते हैं पठामी, पठाव, पठाम, यानी कि मैं पढ़ता हूँ, हम दोनों पढ़ते हैं, हम सब पढ़ते हैं। तो आइए दोस्तों नेक्स्ट देखते हैं लिट लकार, यानी कि भविष्य काल। प्रथम पुरुष पठिष्यति, पठिष्यत, पठिष्यन्ति, यानी कि वह पढ़ेगा, वे दोनों पढ़ेंगे, वह सब पढ़ेंगे। मध्यम पुरुष पठिष्यसि, पठिष्यथ, पठिष्यत, यानी कि तुम पढ़ो, तुम तुम पढ़ोगे, तुम दोनों पढ़ोगे, तुम सब पढ़ोगे। उत्तम पुरुष पठिष्यामि, पठिष्याव, पठिष्याम, यानी कि मैं पढ़ूं पढ़ूंगा, हम दोनों पढ़ेंगे, हम सब पढ़ेंगे। पठ का देखते हैं लंग लकार, यानी कि भूतकाल, पास्ट टाइम। अपठत, अपठताम, अपठन, इसका मतलब होता है कि उसने पढ़ा, उन दोनों ने पढ़ा, उन सब ने पढ़ा। मध्यम पुरुष अपठ, अपठतम, अपठत, यानी कि तुमने पढ़ा, तुम दोनों ने पढ़ा, तुम सब ने पढ़ा। उत्तम पुरुष अपठम, अपठाव, अपठाम, यानी कि मैंने पढ़ा, हम दोनों ने पढ़ा, हम सब ने पढ़ा। अब दोस्तों देखते हैं लोट लकार। मध्य प्रथम पुरुष होते पठतु, पठताम, पठंतु, पठ, पठतम, पठत, पठानी, पठाव, पठाम। प्रथम पुरुष देखते हैं पठतु, पठताम, पठंतु, यानी कि उसे उसे पढ़ो, उसे तुम, उसे दोनों पढ़ो, उसे सब पढ़ो। पठ तुम पढ़ो, पठतम तुम दोनों पढ़ो, पठत तुम सब पढ़ो। पठानी मैं पढ़ूं, पठाव हम दोनों पढ़ें, पठाम हम सब पढ़ें। पठ होता है विधिलिंग, यानी कि सजेशंस देना। प्रथम पुरुष पठेत, पठेताम, पठेयु, यानी कि उसे पढ़ना चाहिए, उन दोनों को पढ़ना चाहिए, उन सबको पढ़ना चाहिए। मध्यम पुरुष पठे, पठितम, पठेत, यानी कि तुम्हें पढ़ना चाहिए, तुम दोनों को पढ़ना चाहिए, तुम सबको पढ़ना चाहिए। उत्तम पुरुष पठेयम, पठेव, पठेम, यानी कि मुझे पढ़ना चाहिए, हम दोनों को पढ़ना चाहिए, हम सबको पढ़ना चाहिए। दोस्तों ये आपको लकार, पांचों लकार कैसी लगी, ये धातु रूप कैसा लग गया, मुझे ज़रूर बताइए कमेंट बॉक्स में। और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए प्लीज़, इस वीडियो को लाइक कीजिए और इसे शेयर कीजिए। Thank you friends, bye bye.